नमस्कार दोस्तों, आज मैं शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी रेसिपी जो vitamin A, vitamin C, calcium और प्रोटीन से भरपूर है। इसे पीने से इम्यूनिटी भी मजबूत रहती है, साथ ही स्ट्रेस की वजह से होने वाले नुकसान से भी ये ड्रिंक बचाती है। गर्मियों के दिनों में ये आपको ठंडक देने के साथ ही साथ एनर्जी भी देने वाली है और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, टेस्टी है। गर्मियों के दिनों में आप इसे ज़रूर बनाएं और इसके फ़ायदों का लाभ उठाएं। तो चलिए बनाते हैं मैंगो मूजे। तो मैंगो मूजे बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक बड़ा बर्तन लेना है। तो मैंने यहाँ कांच का बड़ा बोल लिया है और इसमें मैंने डाला है एक गिलास दही। दही एकदम फ्रेश है, घर का है। आप इस रेसिपी के लिए फ्रेश ही दही लें, खट्टा या पुराना ना लें। तो इसे हमें विस्क से या ग्राइंडर जार में डाल के एकदम स्मूथ फेंट लेना है। तो मैंने विस्क से इसे फेंट लिया है एकदम स्मूथ इस तरह से, और इसे हमने तैयार कर लिया है। इसे हम रख देते हैं साइड में। अब हम यहाँ ले रहे हैं 200 ग्राम से थोड़ा कम पनीर। पनीर ये वेरका का है, आप चाहो तो घर का बना हुआ या मार्केट में जो खुला वाला पनीर मिलता है वो भी आप ले सकते हैं। जिंजर वाले ग्रेटर से मैं इसे ग्रेट कर रही हूँ, आप चाहो तो बड़ा वाला जो ग्रेटर होता है उससे भी कर सकते हो, छोटे-छोटे पीस काट भी सकते हो। तो मैंने इसे ग्रेट कर लिया है बारीक एकदम। ये ड्रिंक बनाने के लिए हम paneer, dahi और मैंगो का इस्तेमाल करेंगे। इन्हीं चीज़ों की वजह से ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनने वाली है। तो यहाँ हमने एक बड़ा आम लिया है, आप चाहो तो दो भी ले सकते हो अगर छोटे आम है तो, और आम की मात्रा कम या ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हो। तो इसे काट के मैं इसका पल्प निकालूंगी। आम एकदम पका हुआ होना चाहिए। तो हमने इसको काट लिया है और इसका पल्प निकालेंगे हम। जिस बोल में हमने पनीर को ग्रेट किया है उसी बोल में ये पल्प निकालेंगे। तो चाकू से इस तरह आप पीस बना के भी निकाल सकते हो या चम्मच से डायरेक्ट निकाल सकते हो। तो इस तरह से निकालने में ज़्यादा आसानी रहेगी, आप इस तरह से भी निकाल सकते हो। तो पल्प मैंने निकाल के तैयार कर लिया और थोड़ा सा पल्प इस गुठली पे जो रह गया है वो मैं इस चाकू की मदद से निकाल लूँगी। तो बड़ा आम होने की वजह से इसमें अच्छा पल्प निकला है, अगर छोटे हैं तो आप दो ले सकते हैं।
अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं आधा कप पिसी हुई sugar. ये मैंने घर पे ही पीस के तैयार की है। अगर आपके पास पिसी हुई नहीं है तो पीस लें या आप साबुत भी डाल सकते हैं। इसमें हम थोड़ा थोड़ा दूध मिला के इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे, यानी कि इसे हम ब्लेंडर में चला लेंगे। अब जो दही हमने पहले ही फेंट के रखा हुआ था तो ब्लेंडर में हमने आम और paneer को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। अब इसको हम इस दही में मिक्स कर देंगे। आम और paneer को ब्लेंड करने के लिए मैंने वन फोर्थ कप दूध इस्तेमाल किया है। आप इससे कम या ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे चम्मच या विस्क से कैसे भी मिला सकते हैं। ये बस अच्छे से मिक्स होना चाहिए। तो इसे इसी तरह तीन से चार मिनट चलाते रहना है, जिससे ये एकदम बढ़िया से घुल मिल जाए। तो इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी एकदम गाढ़ा। अगर आपको पतला पसंद है तो इसमें थोड़ा सा दही और ऐड कर सकते हैं, चाहो तो दूध भी ऐड कर सकते हैं। मैंने इसे गार्निश करने के लिए आम के छोटे छोटे पीस काट के रखे हुए हैं। आप चाहो तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हो, ऊपर से ड्राई फ्रूट्स की गार्निश भी कर सकते हो। लेकिन हम अधिकतर ड्रिंक्स में ड्राई फ्रूट को ऐड करते हैं, इसलिए मैं इसमें ड्राई फ्रूट नहीं डालूँगी। ये इसी से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी बनेगा। अब इसे मैं दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दूँगी। दो घंटे बाद हम ग्लास में डालेंगे और इसका लुत्फ़ उठाएँगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राम।